नमस्कार दोस्तों मैं एस्ट्रोलेजर रजेश कालिया अर्दिक स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने YouTube चैनल अक्षित्यास्टरों मास्टर में मेरे वरिशव राशी वाड़े दोस्तों कैसे है वरिशव राशी के अलावा वह दोस्त जिनकी राशी वरिशव नहीं है परंतु लगन वरिशव है वह भी इस वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों सारे ग्रह अपना अपना स्थान परिवर्दन कर चुगे हैं इन में से गुरू और शुकर का स्थान परिवर्दन खास कर वरिशव राशी वालों के लिए बहुत ही शुब और महत दो पुरन है दोनों ग्रह वरिशव राशी के लाब बापर गोचरस्थ हैं जिस भा वापर सव ग्रहिक गुरू और उच्छ राशियस्त शुकर का गोचर आपके जीवन में बहुत बड़ा सकरात्म प्रिवर्दन लेकर आएगा इस अवादी में अगर आपकी जनम कोड़ी भी सहयोग कर रही है इस समय योग का रकदशा चल रही है तो जीवन में आगे बढ़न की गोचर कुंडी आपके सामने है जैसे जैसे समय वैतीत होता जाता है ग्रहों की इस्तिती में भी प्रिवर्दन आता जाता है हर एक ग्रह की बात करेंगे जीवन के सभी महत्त पुरू पहलूं पर रोश्टी डालेंगे सबसे पहले बात करेंगे स्वास्त की क्योंकि स्व अच्छा दोसो व्रिश्व राशी की मही मास की गोचर कुनली के अनुसार इस मास स्वास्त आपको परफुलित रखेगा 23 मास तक राशी स्वामी शुकर का उच्छ राशी में गोचर और गुरू के साथ यूती योग स्वास्त सुक में वृदी करेगा रोग प्रतिरोदक्षमता में वृदी होगी लाबा पर बन रह यह हुतियोग शरीरिक अरोगयता परदान करेगा शरीर निरोग रहेगा गुरू के प्रवाब से श्रीडिक रूप से स्वास्त के साथ मांसी क्रूप से भी स्वास्त मजभूत और परसंता का नुवग करेंगे इसके अलावा पूरण मास राशी में बुद्ध संचार करेगा स्वास्त के स्वन्द में यह स्थित्य भी बहुत अनकूल है रोग स्थान पर केत्व का गुचरवी रोगों का नाश कर श्रीरिक और उग्यता परदान करने वाला है कुल मिलाकर स्वास्त के स्वंद में हर प्रकार से स्थितियें अनकूल बनी हुई है दोस्तों आप बात करते हैं दन, सुख, संपत्ती और घर प्रवार की दन, सुख, संपत्ती और सम्रिदी के मामले में विचार करेतो मई मास अतियुतम दिखाई दे रहा है दन और सुख कारक गुरू एम शुकर का लाबा पर गुच्च आपकी आर्थिक स्थिती में महत पुर्ण बदलाव लेकर आएगा हर कार्या में सफलता मिलेगी आर्थिक ग्राफ बेहतर प्रदर्शन करेगा आए एम लाब की स्थिती अत्यानत ही मजबूत रहेगी किसी भी कार्या में हाथ डालेंगे लाब की संभावनाई अधिक बनेगी दोस्तों मई मास के मद्या में हो रहा सूर्या एम मंगल का राशी परवरतन भी सुख संपत्ती में व्रिधी करेगा इस राशी परवरतन से घर परवार में भी सुख शान्ती और प्रसंता का महोल बनेगा क्योंकि चतुर्थ बाब के स्वामी सूर्या का दादश बापर राभू के साथ यूती योग और चतुर्थ बापर मंगल एम शनी की दिरिष्टी घर परवार की सुख शान्ती को परवावित कर रड़ी है अब पंद्रा मई को सूर्या राहू एम बादक स्थान से मुक्त होकर प्रथम बाब अर्थात आपकी राशी में परवेश कर जाएगा तो स्तारा माई को मंगल भी राशी प्रवर्थन कर लाब बाब में परवेश कर जाएगा चतुर्थ बाब मंगल की दिरिष्टी से मुक्त हो जाएगा अब लाब बाब पर तीन ग्रहों का युती योग लाब की स्थिती को और अधिक मजबूत बनाएगा इस समय मेहनत में कमी ना करने से आर्थी कुन्दती लाब और सफलता की प्राप्ती होगी दोस्तो मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा हूँ मैं वही बात कर रहा हूँ जो आपकी गोचर कुन्डली में ग्रै बोल रही है लाब बापर स्थितों कर गुरू की प्राक्रम बापर उच्च द्रिष्टी तो प्राक्रमी मंगल की लाब बाप स्थिती कह रही है आपकी मेहनत वेर्थ नहीं जाएगी मेहनत रंग लाएगी मेहनत प्राक्रम पुर्शार्थ और प्रयासों का पूरन फन लाब के रूप में मिलेगा दोस्तों मंगल से भूमी भवन और जमीन जैदात का भी विचार किया जाता है लाबा पर स्थित भूमी पूतर मंगल पर शुब ग्रैहों गुरू और शुकर का प्रवाव संपत्ती सुख में व्रिदी करेगा लम्बे समय से भूमी भवन और जمीन जैदत के क्रय विक्रया के लिए प्रयासरत दोस्तों के लिए यह समय विशेश लाब परद रहेगा प्रयासरत रहे आपके प्रयास सफल होंगे निवेश कारों से जुड़े दोस्तों के लिए यह समय काफी लापरद है लाप बाप से तीनों ब्रहों की निवेश बाप पर द्रिष्टी निवेश कारों से लाप को दिखा रही है शेर वजार से जुड़े दोस्तों के कुराने ठंडे तथा मंदे पड़ चुके शेरों में एक नई जान आएगी यह स्थिती अत्यांत ही लाप्रद है संतान के माद्धिम से भी लाप के अवसर पैदा होंगे धन एम पंचमबाव के स्वामी बुद्ध का सुख स्थान के स्वामी सूर्या के साथ यूति योग राज योगों का निर्मान कर रहा है यह स्थिती भी बोधिक्षमता मानसमा और धन में व्रिदी करने वाली है दोस्तो खुल मिलाकर मई मास दन सुख संपत्ती और समरीदी लेकर आएगा बात करे कारिया वेपार और वेपसाए के समद में तो आए एम लाब आपर बन रहा तीनों शक्तिशाली ग्रहों का यूति योग कार्या वेपसाई और वेपार के स्वान में किसी वर्दान से कम नहीं है दोस्तों ग्रह गोचर के अमसार इस अवदी में कुछ निया करने है और जोखिम लेने के उदेशिया से आपका उच्च मनोवल बहुत सायक सिद्ध होगा कोई निया कार्या वेपसाई प्रोजेक्ट या वेपार शुरू करने के लिए समय उन्नती के अबसर परदान कर रहा है वैपार बाप के स्वामी मंगल का लाव बापर गोचर और महत्वपुरुन ग्रहों की वैपार बापर दृष्टी वैपारी दोस्तों के लिए काफी साकरात्मक और लापरद है वैपार में विस्तार के नकूल अब सरप्रापत होंगे केत्व के छटेवापर गोचर से कार्या वैपार की प्रतिस परदा में आप विजही रहेंगे विरोधियों पर आपका पूरन मियंतरन रहेगा करम वापर सब ग्रही शनी भी आपको करम परदान बनाएगा आप भाग्या से आगे करम को रखेंगे मेहनत पसंद शनी की करम वापर मजबूत स्थिती से आप मेहनत के द्वारा सफलता एंव उन्नती प्रापत करेंगे दोस्तो अब बात करते हैं दंपत्य जीवन और प्रेम जीवन की दोस्तो दंपत्या और प्रेम जीवन के मामले में भी मैमा अनंद मैं और उत्सावर्दत बना हुआ है प्रेम प्यार, रोमांस और दंपत्या खारक शुकर की उच्ज अवस्था तथा गुरु की प्रेम प्यार के साथ दंपत्या भापर द्रिष्टी प्रेम और दंपत्या जीवन में सकरात्म अमोड लिकर आएगी पुराने गिले शिकवे और मनमुटाव दूर होंगे, सबंदों में सने हैं मदुर्ता बढ़ेगी दोस्तारा मई के बाद दंपत्या भाप के स्वामी मंगल का, लाब आपर गोचर जीवन साथी के माद्यम और मार्ग दर्शन से लाब के अफसर पैदा करेगा कुल मिलाकर व्रिशब राशी वाले प्रेमियों और विवाहितों के लिए मई मा सकरात्मक है, गुरू की किरपया आपट बनी होई है अब बात करते हैं शिक्षा और विदेश जात्रा की आपकी राशी में बन रहा बुद्ध, अधित्यय योग और लाबाप से पंचमबा पर पढ़री द्रिश्टियें विद्यार्थियों के लिए बहुत उत्तम है बोधिक योग्यता और क्रेटिविटी में निखार आएगा इससे विद्यार्थी शिक्षा, अनसंधान शेत्र और प्रतियोगी प्रिक्षाओं में बहुत अच्छा कार्या करेंगे विद्यार्थियों को अपनी मेहनत का पूरण उफाल सफलता के रूप में मिलेगा गुरू की द्रिष्टी शिक्षा के प्रतिरूची और एकागरता में व्रिदी करेंगी बात करें विदेश की तो विदेश जाने के लिए प्रयास्वत दोस्तों के लिए राहू का दादशबा पर गोचर सहयोग कर रहा है विदेश कारकर रहू का विदेश बाप पर गोचर आपके विदेश से तार जोड रहा है 23 मईस को राशी स्वामी शुकर का भी दादश बाप पर प्रवेश विदेश से स्वंध स्थापित करेगा मेरे वहेद दोस्त जो पास्पोर्ट या वीजा की प्रक्रिया में है समय से योग कर रहा है परन तो अच्छी तरह से जहांच परताल के बाद ही कोई वय करे राहू का वय बाप के साथ सबंद अनावशक वयों में व्रिदी करेगा दोस्तो इस समय फास्पो के खर्चों पर लगाम लगाने की वशक्ता रहेगी दादश बापर राहू और शुकर के यूति योग से आप घूमने फिरने मोज मस्ती और शौक पूर्ती के कारियों पर भी वय करेंगे महंगे फोन और अन्या सुक्सो विदाओं पर भी वय कर सकते हैं दादश बाप के सुवामी मंगल का लाब आपर गोच्ज़ विदेशी स्त्रोतों से आए और लाब को दिखा रहा है मंगल की पंचमबा पर दृष्टी विदेश में जाकर शिक्षा ग्रहन की इच्छा वाले विद्यार्थियों के लिए लाप्रत बनी हुई है विदेश में शिक्षा ग्रहन के कारियों में तेज्जी आईगी दोस्तों कुल मिलाकर मई मावरी शव वाले दोस्तों के लिए अनु कूल रहेगा आपको यह वीडियो कैसी लगी लाइक शेर क्मेंट्स और सब्सक्राइब करना न भूले